यह है करण सिंह अहिरवार। पहले ये मजदूरी कर अपने परिवार का जीवन यापन करते थे। जितना कमाते थे उससे ज्यादा खर्च हो जाया करता था, क्योंकि मजदूरी में मेहनत तो लगती थी पर ज्यादा पैसा नहीं मिलता था। ऐसे में इन्हें किसी ने प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के बारे में बताया। करण सिंह ने दुकान खोलने के लिए बैंक से मुद्रा योजना के तहत दो लाख रुपए का लोन लिया। करीब सवा लाख रुपए में दुकान बनाई, इसमें शटर और रैक बनवाए और बाकी पैसे से दुकान में सामान भर लिया। आज करण सिंह घर का गुजर बसर न सिर्फ अच्छे से कर रहे हैं, बल्कि अपने बच्चों के भविष्य के लिए पैसा भी बचा रहे हैं।
मजदूरी करते थे पहले, फिर मुद्रा योजना का पता चला सो भाई लोगों से पूछी को सो मैंने फिर ये लोन मंजूर दुकान के लिए, कहीं दुकान के लिए लोन ले लो, दुकान के लिए दो लाख की लोन मंजूर करवाई। एक लाख पच्चीस में कुछ शटर मटर दुकान बनवा ली मैंने, कुछ सामान भर लिया था, बेच रहे हैं, धंधा कर रहे हैं, बढ़िया चल रहा है। मजदूरी में महीना तो नहीं जोड़ पाते थे कि मजदूरी में का खा भी वहीं चले जाते थे, जहाँ में दो चार सौ या हज़ार रुपये, दो चार हज़ार रुपये बच जाते हैं, खर्चा काट कर किस्त जमा कर देते।
अब करण सिंह अपने इस धंधे को और बढ़ाना चाहते हैं। करण सिंह इस दुकान में अनाज पीसने की चक्की शुरू करना चाहते हैं ताकि आमदनी बढ़ा सकें, जिससे बच्चों को अच्छी शिक्षा दीक्षा दे सकें।
आगे और बढ़ाना चाहते हैं, बढ़ जाए सर। कैसे अब धंधे वही और कछु स्कीम द्वारा कछु भी जैसे हो जाए तो मिल जाए तो और बढ़ा लें। चक्की लगा लें, चक्की लगाने की डीपी भी सोच रहे थे, डीपी लोड पर रहा तो वैसे डीपी कहीं डीपी चक्की नहीं चल पा रही, छोटी डीपी थी तो बड़ी चक्की लगा भी कोशिश कर रहे हैं। मजदूरी भी कर सके, वैसे मजदूरी नहीं कर सके। अब एक आदमी आठ दस आदमी परिवार कैसे पाले वो वहाँ में, इसलिए धंधे के लिए माना बैठे बैठे बच्चे भी पढ़ाते रहे, अब प्राइवेट स्कूल में पढ़ा नहीं सकते हम, जैसे सरकारी स्कूल में पढ़ा रहे हैं भाई, भाई खर्चा निकल रहा है धंधे।
करण सिंह आज गाँव में अन्य युवाओं के लिए भी मिसाल बन गए हैं, क्योंकि उनके ही बीच का मजदूरी करने वाला युवा आज सम्मानजनक व्यापार से जो जुड़ गया है।
देश में मुद्रा योजना के अच्छे उदाहरण अक्सर शहरी नौजवान पढ़े लिखे युवा होते हैं, लेकिन अशोकनगर के आंवरी गाँव के करण सिंह की कहानी ये बताती है कि मुद्रा योजना न सिर्फ शहरी युवाओं के लिए बल्कि गाँव के युवाओं के लिए भी कारगर साबित हो रही है। और एक चीज ये भी बताती है कि अगर कुछ करने की इच्छा शक्ति हो, कुछ करने की चाह हो, तो कोई राह मुश्किल नहीं है। कैमरा पर्सन अयूब खान के साथ आदित्य श्रीवास्तव, DD news, अशोकनगर, आंवरी गांव।